हेलो बच्चों, मैं हूं रोहित मिश्रा और आप देख रहे हैं तक्षशिला। तो जैसे कि आपने अपने सेकंड टर्म की तैयारी शुरू कर दी होगी और उसी सीरीज़ में आज हम आपके सेकेंड टर्म के सभी science के चैप्टर्स को ख़त्म करने वाले हैं एक एक करके, ठीक है। एक वीडियो में आपके पूरा चैप्टर हो जाएगा, उतना ही चैप्टर हम कवर करेंगे जितना कि आपके सिलेबस में है, ओके। जैसे कि आज जो हम चैप्टर लेने वाले हैं carbon and its compounds, इसमें जो I U P S C naming का सेक्शन है वो निकाल दिया गया है और जो रिएक्शंस है carbon के वो निकाल दिया गया है। तो इस वीडियो में हम उतना ही पार्ट ले रहे हैं जितना आपके एग्जाम में आएगा और उसी हिसाब से हम आगे भी सारे चैप्टर्स के उतने ही पार्ट्स को लेंगे जितने exams में आने वाले हैं, ठीक है। तो इस सीरीज़ का आज ये पहला लेक्चर है और इसमें हम carbon and its compound को पूरी तरह ख़त्म करेंगे, ओके। Carbon and its compound को हम पूरी तरह ख़त्म करने वाले हैं। हम छोटा वीडियो बना रहे हैं या फिर एक ही वीडियो के अंदर ले रहे हैं तो ये मतलब नहीं है कि हम ऊपर ऊपर से चले जाएंगे, हम अच्छे से डिटेल में जाएंगे, अच्छी तरह मैं आपको समझाऊंगा और उसके बाद ही हम इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे, ओके। इस वीडियो को देखने के बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा सकते हैं, उससे आपकी तैयारी और अच्छी हो जाएगी, ओके। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। देखिए, carbon के बारे में आपको कुछ बात पता होनी चाहिए कि carbon का जो एटॉमिक नंबर है वो सिक्स है और ये फोर्टीन्थ ग्रुप से आता है, पीरियोडिक टेबल के फोर्टीन्थ ग्रुप में आता है, ओके। तो पीरियोडिक पीरियोडिक जो टेबल है, ओके, उसका आकार कुछ ऐसा है। मैं आपको शॉर्ट में पीरियोडिसिटी वाला चैप्टर भी पढ़ा रहा हूँ, ओके, तो आप ध्यान से देखिए इसे। तो ये जो वर्टिकल लाइंस हैं, वर्टिकली जो अरेंज्ड एलिमेंट्स हैं, ऐसे ऐसे वर्टिकली जो अरेंज्ड एलिमेंट्स हैं उन्हें हम ग्रुप्स कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रुप्स, ओके, इन्हें हम ग्रुप्स कहेंगे। और ये जो हॉरिजॉन्टली हैं इन्हें हम पीरियड्स कहेंगे। क्या कहेंगे? पीरियड्स, ओके। तो ग्रुप्स और पीरियड्स का मतलब क्या है? जो जो वर्टिकली अरेंज्ड हैं एलिमेंट्स, अगर हम उन्हें वर्टिकली देखें तो उन्हें हम ग्रुप्स कहेंगे और जो हॉरिजॉन्टली हैं उन्हें हम पीरियड्स कहेंगे। तो हमारा जो carbon है वो फोर्टीन्थ ग्रुप को बिलोंग करता है, carbon फैमिली है पूरी उसकी। और आगे हम देखते हैं carbon एक नॉन मेटल है, ठीक है, carbon एक मेटल नहीं है, नॉन मेटल है। अब हम carbon के बारे में क्यों पढ़ रहे हैं? पीरियोडिक टेबल में बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, सिलिकॉन है, हाइड्रोजन है, बोरॉन है, बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, लेकिन carbon के लिए एक सेपरेट चैप्टर क्यों दिया गया है? carbon के लिए सेपरेट चैप्टर इसलिए दिया गया है बिकॉज हर एक चीज़ जो आप यूज़ कर रहे हैं अभी अभी, जैसे आप अपने पेपर पे या फिर अपने नोटबुक में जो नोट्स बना रहे हैं, जिस पेंसिल का आप यूज़ कर रहे हैं, आपकी खुद, आपके खुद का जो हैंड है, आपकी खुद की बॉडी, हर एक चीज़ carbon से ही बनी है, ठीक है। Carbon उसमें मेजॉरिटी में है हर एक चीज़ में जो आप यूज़ करते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। बिकॉज carbon इतनी जगह प्रेजेंट है, बिकॉज carbon हमें हर जगह देखने को मिल रहा है मेजॉरिटी में, इसीलिए हम carbon को अलग से पढ़ते हैं। और carbon से जो बने हुए कंपाउंड्स हैं उन, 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 उनको स्टडी करने के लिए भी एक अलग केमिस्ट्री की ब्रांच है जिसे हम कहते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो carbon इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो लाइफ है धरती पे वो carbon बेस्ड ही है, मतलब जो लाइफ फॉर्म्स हमें दिख रहे हैं उनके बॉडी कंपोजिशन में मेजॉरिटी पार्ट carbon का है। तो ऐसी क्या बात है carbon में कि ये इतने कंपाउंड्स बना रहा है और हर जगह में carbon carbon ही देखने को मिल रहा है? वही बात आज हम इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है। देखिए, बॉन्डिंग इन carbon. अब पहली बात कि carbon हर जगह क्यों प्रेजेंट है, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए कि एक अगर कोई इंसान है, हम्म, उसकी हर जगह चर्चा हो रही है, तो या तो बहुत बदमाश होगा या बहुत अच्छा आदमी होगा। तो carbon सेकेंड कैटेगरी में फॉल करता है अगर हम इसे हम अपने डे टू डे लाइफ से रिलेट करके देखें। Carbon बहुत सारे एलिमेंट से बॉन्ड बनाता है। क्यों? बिकॉज हम देखेंगे कि इसकी वैलेंसी है फोर है इसकी वजह से, ठीक है, और इसके जो बॉन्ड्स होते हैं वो कोवैलेंट बॉन्ड होते हैं, इसके लिए बॉन्ड्स बनाता है। लेकिन आपको ये बात याद रखनी है कि carbon जो है बहुत सारे एलिमेंट्स के साथ बॉन्ड बनाता है और वो बॉन्ड जो होते हैं वो कंपैरेटिवली बहुत ही स्टेबल और स्ट्रॉन्ग होते हैं बजाय के दूसरे एलिमेंट्स के। इसीलिए हमें कम, हमें हमें जो है carbon कंपाउंड्स अलग अलग जगह पे देखने को मिलते हैं और जो वैरायटी ऑफ चीज़ें हैं उनमें हमें carbon का मेजॉरिटी देखने को मिलती है, ठीक है। तो पहला बात जो हम देखेंगे बॉन्डिंग इन carbon में वो है कोवैलेंट बॉन्ड। तो कोवैलेंट बॉन्ड का मतलब क्या? आपने अपने पिछले पिछले चैप्टर्स में या फिर जो है पिछले साल पढ़ा होगा आयोनिक बॉन्ड के बारे में। आयोनिक बॉन्ड में क्या होता है, समझिए ये जो है हमारा एक एटम है, ये दूसरा एटम है। तो एक एटम अपना जो इलेक्ट्रॉन है वो दे देता है दूसरे एटम को, ओके, और एक दूसरा एटम उसे एक्सेप्ट कर लेता है। तो मैं आपको आपका जो पुराना भूला हुआ पोर्शन है वो भी रिवाइज करवा रहा हूँ। तो ये जो एटम है ये क्या करेगा, अपना जो एक इलेक्ट्रॉन है वो दूसरे को दे देगा और दूसरा वाला एटम इसे ले लेगा, ठीक है। तो ये गिव एंड टेक रिलेशनशिप हो रहा है यहाँ। ये कहाँ होता है? ये बाहर के लोगों के साथ होता है। हम बाहर जब जाते हैं तो क्या करते हैं, हम कोई चीज़ दे देते हैं दूसरे को और, और वो ले लेता है हमसे वो चीज़, ठीक है। ये बाहर के रिलेशनशिप्स में होता है। तो ऐसे बॉन्ड जो होते हैं आयोनिक बॉन्ड्स, वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स होते हैं, ठीक है। ये हमें सॉल्ट्स में देखने को मिलता है, जैसे NaCl हुआ, ठीक है। तो सोडियम एक अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है क्लोरीन को, तो ये आयोनिक बॉन्ड। अब कोवेलेंट बॉन्ड जो है वो घर के रिलेशनशिप के जैसा है। घर में हम क्या करते हैं, कोई चीज़ किसी की नहीं होती है, सब एक दूसरे की चीज़ों को शेयर करते हैं। हुँ? हम अपनी चीज़ों को शेयर करके यूज़ करते हैं और ऐसा ही होता है कोवैलेंट बॉन्ड में। यहाँ क्या करते हैं हम, एक एटम है और ये दूसरा एटम है, ठीक है, तो ये दोनों अपने जो इलेक्ट्रॉन्स है वो शेयर करते हैं, दोनों अपने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करेंगे और फिर दोनों का जो ऑक्टेट है वो पूरा हो जाएगा। आपको पता होगा ऑक्टेट पूरा करना क्यों इंपॉर्टेंट है, बिकॉज जो भी एलिमेंट्स हैं वो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन अटेन करना चाहते हैं, मतलब नोबल गैस की तरह बनना चाहते हैं। जैसे कि हमारे समाज में एक आइडियल होता है, ठीक है, आइडल होता है, हर एक, हर एक इंसान का एक आइडल होता है कि मुझे इसकी तरह बनना है। किसी का आइडल जो है फिल्म स्टार्स होते हैं, किसी का जो है पॉलिटिशियंस होते हैं, किसी के अलग-अलग फील्ड में आइडल्स होते हैं। तो इन आइडल की तरह हमें बनना है। इससे क्या होता है, हम पूर्ण हो जाते हैं, ठीक है, हमें सेल्फ सेटिस्फेक्शन मिलता है कि हम, हमने कुछ बड़ा किया, हम पूरे हो गए। तो ऐसे ही होता है केमिस्ट्री की दुनिया में। यहाँ जो है हर एक एलिमेंट एक नोबल गैस की तरह बनना चाहता है, ठीक है, और वो अपने जो पीरियड में है नोबल गैस उसकी तरह बनना चाहता है। हम आगे देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर में जो कि हर एक पीरियड में कौन सा लास्ट में जो होता है एलिमेंट वो नोबल गैस होता है। तो नोबल गैस की तरह बनना चाहता है हर एक एलिमेंट। नोबल गैस बनने के लिए उसके जो लास्ट शेल है उसमें पूरा जो उसका ऑक्टेट है वो पूरा हो जाना चाहिए। मतलब हमने पढ़ा है केमिस्ट्री में ये न्यूक्लियस होता है एटम का, ठीक है, इसके अराउंड जो है शेल्स होते हैं। तो ये के शेल हुआ, ये एल शेल हुआ, एम शेल हुआ, ठीक है। तो के शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं? दो। तो अगर कोई एटम है जिसका लास्ट इलेक्ट्रॉन के शेल में है तो वो चाहता है कि उसके के शेल में दो के दो इलेक्ट्रॉन भर जाए, ओके। अगर कोई एटम है जिसका लास्ट इलेक्ट्रॉन एल शेल में है यहाँ, तो वो चाहता है कि इस शेल में पूरे इलेक्ट्रॉन्स, एल शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे? एट इलेक्ट्रॉन्स। तो वो चाहता है कि मेरा ऑक्टेट पूरा हो, मतलब लास्ट जो मेरा एल शेल है उसमें पूरे के पूरे एट इलेक्ट्रॉन्स हो जाए या फिर एक भी इलेक्ट्रॉन ना रहे, ओके। तो वो चाहता है कि मेरे लास्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स आ जाए या एक भी इलेक्ट्रॉन ना रहे। तो हम carbon का कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं, carbon का क्या है देखिए, carbon जो है ये रहा हमारा carbon. चलिए पहले इसका न्यूक्लियस बना लेते हैं, ठीक है, ये carbon. अब carbon के जो अराउंड है, पहला इसका इधर कॉन्फ़िगरेशन लिख लेते हैं। देखिए carbon का एटॉमिक नंबर है सिक्स, ओके, सिक्स है, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसे आएगा? टू एंड फोर। तो इसके पहले शेल में जो है टू इलेक्ट्रॉन्स है, ये रहे दो इलेक्ट्रॉन्स। इसके नेक्स्ट शेल में हम देख रहे हैं कि कितने इलेक्ट्रॉन्स है, फोर, वन टू थ्री फोर।
ओके, तो इसके लास्ट शेल में, या फिर उस शेल का नाम क्या है, एल, ठीक है, एल शेल में जो है चार इलेक्ट्रॉन है, लेकिन एल शेल का ऑक्टेट का पूरा होगा जब उसमें एट इलेक्ट्रॉन्स होंगे। ओके, जब यहाँ जो है एट इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे इस शेल में तो इसका ऑक्टेट पूरा हो जाएगा, लेकिन इसके पास है चार, तो ये दो चीज़ें कर सकता है। ये अपने चारों के चारों इलेक्ट्रॉन्स किसी को दे सकता है, ठीक है। इससे क्या होगा, इसका जो ये यहाँ के चारों इलेक्ट्रॉन्स निकल जाएंगे, तो इसका जो ये शेल है के शेल, ये वाला शेल, इसका ऑक्टेट पूरा हो जाएगा, ठीक है, और स्टेबल हो जाएगा। या फिर ये किसी से चार इलेक्ट्रॉन्स उधारी ले सकता है और अपने एल शेल में डाल लेगा, तो इसका जो एल शेल है उसका ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। दो काम कर सकता है, लेकिन ये ऐसा नहीं करता है। क्यों? बिकॉज हमने पढ़ा है कि जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं न्यूक्लियस में। तो यहाँ न्यूक्लियस में भी जो है सिक्स प्रोटॉन्स हैं। ओके, तो अगर ये, अ, जो carbon का एटम है वो और चार इलेक्ट्रॉन्स किसी से ले लेगा, ओके, समझिए और चार इलेक्ट्रॉन्स ने किसी से ले लिया, तो ये जो एटम का, अ, न्यूक्लियस है जिसमें कि खाली छः प्रोटॉन्स है वो होल्ड नहीं कर पाएगा इन इलेक्ट्रॉन्स को सही से, बिकॉज प्रोटॉन्स का नंबर खाली छः है और इलेक्ट्रॉन्स का नंबर जो है कितना हो जाएगा, अ, टेन हो जाएगा। तो टेन इलेक्ट्रॉन्स को सिक्स प्रोटॉन्स सही से होल्ड नहीं कर पाएंगे, इसीलिए ये चार इलेक्ट्रॉन्स किसी से ले भी नहीं सकता है। और अगर ये चार इलेक्ट्रॉन देने की सोचे तो ऐसा भी नहीं हो सकता है, बिकॉज हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए उसके शेल से एनर्जी लगती है और चार इलेक्ट्रॉन्स को निकालने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी लगेगी, तो इतना एनर्जी कोई दूसरा आइटम खर्च नहीं करेगा इलेक्ट्रॉन्स लेने के लिए। तो ये दोनों पॉसिबिलिटीज़ ख़त्म हो जाती है carbon के पास। तो carbon क्या करता है, carbon शेयर करता है, ठीक है। carbon समझिए ये एक carbon एटम है, ये इसका न्यूक्लियस है और इसके हम लास्ट शेल का खाली बना रहे हैं, इसके पास चार इलेक्ट्रॉन्स है, one two three and this is four. ये दूसरा carbon एटम है भाई, इसके भी लास्ट शेल में जो है फोर इलेक्ट्रॉन्स है, वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है। तो ये दोनों क्या करते हैं, ये शेयर कर लेते हैं अपने इलेक्ट्रॉन्स और दोनों का फिर ऑक्टेट पूरा हो जाता है, पास में आते हैं और दोनों शेयर कर लेते हैं। मतलब इसके पास अब कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, इस वाले carbon के पास, इसके पास भी आठ इलेक्ट्रॉन हो गए लास्ट ऑर्बिट में, one two three four five six seven eight, ठीक है। और इसके पास कितने हो गए, इसके पास भी एट हो गए, one two three four five six seven eight. तो दोनों के लास्ट शेल में एट एट इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो गए, ना किसी को देने की जरूरत पड़ी ना किसी को लेने की ज़रूरत पड़ी, दोनों ने अपने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर किया और फिर क्या हो गया, दोनों का ऑक्टेट पूरा हो गया, ठीक है। तो ऐसा बॉन्ड जिसमें म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो एटम्स के बीच, ठीक है, सेम टाइप के एटम के बीच होता है ज़्यादातर, लेकिन कभी-कभार, अ, दूसरे एटम्स के साथ भी होता है, लेकिन जिनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम हो। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मतलब, अ, अ, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने की क्षमता, दोनों को इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने की क्षमता अगर सेम होगी दोनों एटम्स में तो ही, अ, नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा। मतलब क्या है, अगर समझिए यहाँ कोई एक ऐसा एटम है जिसको बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को बहुत तेज़ी से खींच सकता है या फिर बहुत ताकत से अपनी तरफ खींच सकता है, तो क्या है, इस एटम का जो इलेक्ट्रॉन है लास्ट शेल का वो भी इसकी तरफ खिंचवा जाएगा, ठीक है, और फिर पोलैरिटी डेवलप हो जाएगी, ये हो जाएगा पॉजिटिव एंड और पॉजिटिव एंड, ये हो जाएगा नेगेटिव एंड, बिकॉज जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर है वो इसकी तरफ खींचे चले आएँगे बिकॉज इसके पास खींचने की ताकत ज़्यादा है। हम्म, तो दोस्ती हमेशा समान लोगों के बीच होती है, इसीलिए समान जो आइटम्स होते हैं, सेम सिमिलर आइटम्स, उनके ही बीच में कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म होता है, non polar covalent bond. Okay, आप कोवेलेंट बॉन्ड को समझ चुके हैं, अब आगे बढ़ते हैं हम। देखिए, so carbon shares its valence electron with other carbon atom और atoms of the other elements to complete its oxide, ये हमने देखा। When each atom of a molecule contributes only one electron in the bond, uh, in bond formation, the bond is called single bond. Covalent bond में भी कई प्रकार के बॉन्ड होते हैं, देखिए, ठीक है, आपको मैं आपके ncert के एग्जांपल से समझाऊंगा। हमारे पास ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है 1, ठीक है, तो इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, 1, हम्म, लास्ट शेल में इसके 1 इलेक्ट्रॉन होंगे। तो ये दूसरे हाइड्रोजन से जब बॉन्ड करेगा तो दूसरे हाइड्रोजन के पास भी कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, 1। ओके, तो ये जब दोनों बॉन्ड करेंगे, समझिए ये रहा हमारा एक और ये रहा हमारा दूसरा, तो ये एक इसका इलेक्ट्रॉन, ये एक इसका इलेक्ट्रॉन, ठीक है, ये एक, तो दोनों ने अपना एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया, मतलब यहाँ सिंगल बॉन्ड बनेगा। कितना बॉन्ड बनेगा, सिंगल बॉन्ड। सिंगल बॉन्ड को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं एच डैश एच, ठीक है, एक सिंगल लाइन से, ऐसे सिंगल लाइन से हम रिप्रेजेंट करते हैं सिंगल बॉन्ड को। अब समझिए हमारे पास, हम्म, जो है ऑक्सीजन है, आपके ncert के एग्जांपल ले रहा हूँ, ऑक्सीजन बना रहा हूँ। ये ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर है 8, हम्म, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, 2 एंड 6। ओके, तो इसमें जो है हमें क्या देखने को मिलेगा, देखिए ये हमारा हुआ ऑक्सीजन, लास्ट हम इसका जो बनाएंगे स्ट्रक्चर, यहाँ होगा एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, फिर एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, फिर एक इलेक्ट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन। कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः इलेक्ट्रॉन है इसके पास लास्ट शेल में। दूसरा ऑक्सीजन का एटम आएगा यहाँ, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, पाँच इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन। तो जब ऑक्सीजन बॉन्ड बनाता है तो ये अपने दो इलेक्ट्रॉन पेयर्स को शेयर करता है, ठीक है। इसने भी दो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को दो इलेक्ट्रॉन पेयर को नहीं, दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करता है। तो इसने भी अपने दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर किया, इसने भी अपने दो इलेक्ट्रॉन को शेयर किया, तो क्या हो गया, एक एक पेयर दोनों ने शेयर किया। हम्म? तो अब डबल बॉन्ड बनेगा। क्या मैंने बताया था, जब दोनों, दोनों जो एटम्स हैं वो एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर करे बॉन्ड बनाने के लिए तो सिंगल बॉन्ड बनता है। जब दो, दोनों एटम्स दो दो इलेक्ट्रॉन को शेयर करे तो डबल बॉन्ड बनता है, और जब दोनों एटम्स तीन तीन इलेक्ट्रॉन को शेयर करे तो ट्रिपल बॉन्ड बनता है। और ऐसे ही हमें बॉन्ड्स फॉर्म होते हैं। देखिए तो हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं ऑक्सीजन को, ऑक्सीजन का ऐसे रहता है, ठीक है। अब इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन बचे हैं, तो एक, दो, तीन, चार, ठीक है। ये देखिए यहाँ दो इलेक्ट्रॉन ने बॉन्ड बनाया, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन ने बॉन्ड बनाया, तो इसके पास ये दो इलेक्ट्रॉन और ये दो इलेक्ट्रॉन है ना, तो उनको हम ऐसे लिखते हैं और इन्हें क्या कहा जाता है, लोन पेयर्स। तो इसके पास कितने लोन पेयर है, ये एक लोन पेयर है और ये एक लोन पेयर है, ओके। लोन पेयर मतलब दो इलेक्ट्रॉन्स, तो इस, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है, एक, दो, तीन, चार, तो दो लोन, लोन पेयर्स, ठीक है। इसके पास भी दो लोन पेयर्स हैं। अब जैसे कि नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर है सेवन, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है टू और फाइव। तो नाइट्रोजन का हम ज़रा स्ट्रक्चर बनाते हैं, ठीक है। नाइट्रोजन के लास्ट में फाइव है, one two three four five, okay. फिर इधर भी नाइट्रोजन का एक स्ट्रक्चर बनाते हैं हम, ज़रा बड़ा स्ट्रक्चर बन गया, जान दीजिए कोई बात नहीं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ओके। तो हमारे पास, अ, पाँच पाँच, अ, इलेक्ट्रॉन है लास्ट शेल में। तो नाइट्रोजन बनाता है ट्रिपल बॉन्ड, ये तीन पेयर शेयर करेगा और ये भी तीन पेयर शेयर करेगा, ठीक है। इसने भी, इसने भी सॉरी तीन पेयर बोल रहा हूँ मैं, इसने भी तीन इलेक्ट्रॉन शेयर किए हैं और इसने भी तीन इलेक्ट्रॉन शेयर किए हैं, तो दोनों ने तीन तीन इलेक्ट्रॉन शेयर किए हैं, ओके। तो यहाँ बनेगा ट्रिपल बॉन्ड, ऐसे हम रिप्रेजेंट करेंगे नाइट्रोजन के बॉन्ड को।
ठीक है, जो आप N2 लिखते हैं, N2 हम लिखते हैं, वो दोनों N ऐसे बॉन्ड होते हैं, दोनों नाइट्रोजन को ऐसे बॉन्ड किया जाता है। यहाँ तीन बॉन्ड्स बन रहे हैं, इसके लिए हम इसे ट्रिपल बॉन्ड कहेंगे। बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है नाइट्रोजन का। ओके, और नाइट्रोजन के पास कितने लोन पेयर हैं? देखिए एक लोन पेयर है, एक ऐसे एक लोन पेयर है, इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ है दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, एक एक लोन पेयर दोनों के पास है, क्योंकि पांच इलेक्ट्रॉन थे उसमें से तीन इलेक्ट्रॉन बॉन्ड बनाने चले गए, ट्रिपल बॉन्ड, और इसके लिए दो इलेक्ट्रॉन्स बच गए, जिसे हम लोन पेयर कहेंगे। तो आपको ये पता होगा कि नाइट्रोजन का जो बॉन्ड है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है। और जैसे कि हमें पता है कि जो हमारे पेड़ होते हैं उन्हें नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है, हम यूरिया डालते हैं पेड़ों में तो मतलब उन्हें नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है, तो ये नाइट्रोजन वो खुद नहीं ले सकते हैं। कुछ ही ऐसे बैक्टीरिया हैं वर्ल्ड में या फिर हमारे अर्थ पे जो कि ये नाइट्रोजन का स्ट्रॉन्ग बॉन्ड तोड़ सकते हैं, क्योंकि ये बॉन्ड तोड़ना आसान बात नहीं है, बहुत सारी एनर्जी लगती है इस बॉन्ड को, ट्रिपल बॉन्ड बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है नाइट्रोजन का, तो इसे तोड़ते हैं कुछ ही जो बैक्टीरियाज हैं हमारे धरती पे वो तोड़ते हैं। और प्लांट्स इन्हीं बैक्टीरिया के साथ, इन्हीं बैक्टीरिया का सहारा लेके जो है ये नाइट्रोजन के बॉन्ड तोड़वाते हैं और फिर नाइट्रोजन को यूज़ करते हैं। अगर ये बैक्टीरियाज ना हो तो प्लांट्स को नाइट्रोजन मिले ही ना और प्लांट्स मर जाएं, ठीक है। तो देखा आपने केमिस्ट्री biology से कैसे इंटर रिलेटेड है या फिर लिंक्ड है। आगे बढ़ते हैं, देखिए इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर अपने को पढ़ना है, कैसे करना है। देखिए हम, हम्म, चलिए मैं आपको किसी भी कंपाउंड का, जैसे कि मीथेन हो गया, ठीक है, आपके ncert का ही लेते हैं बिकॉज एग्जाम में वहीं से पूछा जाएगा मीथेन का। तो हमें पहले क्या करना है, पहले हमें सी लिखना है, carbon, ठीक है, इसे लेविस डॉट स्ट्रक्चर भी कहा जाता है। तो carbon हमें वही इलेक्ट्रॉन्स बनाने हैं जो कि वैलेंस शेल में है, मतलब लास्ट वाले शेल में है, ठीक है। तो हम पहले carbon का, ये यहाँ सेंट्रल एटम कौन है, carbon, ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए, सेंट्रल एटम जो है carbon है। तो carbon का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो है two and four, okay, two and four. तो यहाँ हम एक सर्कल बनाएंगे और इसमें उतने ही इलेक्ट्रॉन बनाएंगे, कितने, जितने कि उसके लास्ट शेल में है। उससे पहले हम यहाँ हाइड्रोजन के आइटम्स बना लेते हैं। देखिए हाइड्रोजन ऐसे लिंक्ड होता है मीथेन में carbon से, ठीक है, एक टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर बनाता है। आगे आप पढ़ेंगे ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होता है, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होता है, ये सब आप अगले क्लास में पढ़ेंगे, आपको इतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। और बिकॉज हम एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो हमें पॉइंट वाइज उतना ही पढ़ना है जितना एग्जाम में आए, ठीक है, उसे थोड़ा लेवल अप, लेकिन ज़्यादा भी नहीं पढ़ना है, वरना जो पढ़ा है वो भी भूल जाएंगे। तो यहाँ ऐसे सराउंड करते हैं, इस प्रकार से सराउंड करते हैं, जो हाइड्रोजन है वो है carbon को। तो यहाँ से हमारा जो हाइड्रोजन है वो एक इलेक्ट्रॉन देता है और यहाँ से हमारा carbon एक इलेक्ट्रॉन देगा, यहाँ से हमारा carbon एक देगा, यहाँ से हाइड्रोजन एक देगा, यहाँ से हमारा carbon एक देगा, यहाँ से हाइड्रोजन एक देगा, यहाँ से हमारा carbon एक देगा, यहाँ से हाइड्रोजन एक देगा, ठीक है। तो एक यहाँ देखिए हम वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है carbon के, वन टू थ्री फोर, ठीक है। वैलेंस यहाँ आप देख रहे हैं फोर है और यहाँ फोर हाइड्रोजन आइटम्स भी है, वन टू थ्री फोर। तो ऐसे बॉन्ड बनता है हाइड्रोजन और carbon का मीथेन में, ठीक है। ये और ये लुईस डॉट स्ट्रक्चर है, इसको आपको सर्कल बनाना है। मैं माउस यूज़ कर रहा हूँ इसके लिए सर्कल ठीक से नहीं आ रहा है, लेकिन आपको अच्छे से सर्कल बनाना है जब आपको बनाने को कहा जाए। हम दूसरा भी कोई ये ले लेते हैं। चलिए आपको पहले मैं इसका लाइन स्ट्रक्चर बना के दिखाता हूँ। देखिए आपको अगर लाइन स्ट्रक्चर बनाने को कहा जाए तो पहले हम क्या करेंगे, carbon, अभी हम ईथेन तो नहीं पढ़ रहे हैं, तो हम पहले क्या करेंगे, carbon के जितने भी वैलेंसी हैं उतने लाइंस बनाएंगे, ठीक है। कितने वैलेंसी थी, फोर, फोर लाइंस बनाए हमने, तो वहाँ आगे हम हाइड्रोजन रख देंगे, तो ये आप भूल जाइए कुछ नहीं है, और यहाँ एक हाइड्रोजन, ठीक है। तो ऐसे हम स्ट्रक्चर बना सकते हैं मीथेन का। ये था मीथेन का स्ट्रक्चर। और अब हम चलिए आपको मैं ईथेन का स्ट्रक्चर बनाना सिखाता हूँ। ईथेन का फॉर्मूला होता है सी टू एच सिक्स, ठीक है। यह है ईथेन का फॉर्मूला। तो ईथेन में देखिए यहाँ carbon होता है, यहाँ carbon होता है, ठीक है। एक सर्कल यहाँ हम बनाएंगे, एक सर्कल यहाँ हम बनाएंगे। इसके पास चार इलेक्ट्रॉन है, इसने एक इलेक्ट्रॉन यहाँ दिया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ दिया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ दिया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ दिया। इसके पास चार इलेक्ट्रॉन है, इसने एक इलेक्ट्रॉन यहाँ दिया, इसने एक इलेक्ट्रॉन यहाँ दिया, यहाँ दिया एंड यहाँ दिया, ठीक है। अब हाइड्रोजन हमारे पास छः हैं, तो एक हाइड्रोजन यहाँ आएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ आएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ आएगा, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन ने यहाँ दिया, इस वाले हाइड्रोजन ने यहाँ दिया, इस वाले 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 ने यहाँ दिया। हम सर्कल बनाएंगे, ये हमने सर्कल्स बना दिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ carbon की भी वैलेंसी पूरी हो गई है और हाइड्रोजन्स की भी वैलेंसी पूरी हो चुकी है। तो इस प्रकार से आप स्ट्रक्चर बना सकते हैं। अगर मैं आपको लाइन स्ट्रक्चर बना के दिखाऊं इथेन का, तो यहाँ देख सकते हैं आप, ये carbon carbon बॉन्ड, पहले हम सबसे carbon carbon बॉन्ड बनाना होता है पहले, फिर हम हाइड्रोजन ज्वाइन करेंगे। देखिए यहाँ एक वैलेंसी पूरी हो गई थी carbon की, ठीक है। आप कितनी वैलेंसी बाकी रह गई, वन टू थ्री, तो थ्री लाइन बनाएंगे, यहाँ भी थ्री लाइन बनाएंगे, फिर हाइड्रोजन ऐड कर देंगे इनमें, ओके।
और ये हो गया हमारा इथेन का स्ट्रक्चर, ठीक है। तो इसे डॉट स्ट्रक्चर कहते हैं। डॉट स्ट्रक्चर में उतने ही इलेक्ट्रॉन हमें बनाने हैं जितने वैलेंस शेल में हो, और फिर जो दो एटम्स या फिर एक मॉलिक्यूल में जितने एटम्स आपको कहे गए हैं बनाने को, उनके सबके वैलेंस शेल में हमें पहले उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेना है और उसके हिसाब से हमें उसका डायग्राम बनाना है, ठीक है। मैंने आपको दिखा दिया इथेन और मीथेन का स्ट्रक्चर। अब हम बात करेंगे एलोट्रॉप्स के बारे में, ठीक है। एलोट्रॉप्स ऑफ carbon मतलब ऐसे अ, एक ही, जिनका एक ही एलिमेंट से जो चीज़ें बनी है लेकिन उनका रूप अलग-अलग है। जैसे कि आप यहाँ स्टूडेंट, आप एक ही हैं, ठीक है, जो भी आपका नाम हो, आपका नाम एक्स है, तो आप यहाँ जो है पढ़ रहे हैं तो आप एक स्टूडेंट के रूप में हैं। आप घर पे जाएंगे, अ, अपने भाइयों के साथ खेलेंगे तो आप एक भाई के रूप में हो जाएंगे, ठीक है। आप अपने पेरेंट्स के लिए एक बच्चे हैं तो आप बच्चे के रूप में हो जाएंगे। तो ऐसे अलग आप अपने दोस्तों के लिए दोस्त के रूप में हो जाएंगे। मतलब आप हैं एक ही लेकिन आपके रूप अलग-अलग हैं, ठीक है। उसी प्रकार से एक एलिमेंट अलग-अलग रूप में पाया जाता है नेचर में। Carbon ही है लेकिन carbon अलग-अलग कंडीशंस के हिसाब से अलग-अलग रूप में पाया जाता है। जैसे कि यहाँ आपका पढ़ाई का, आपका जो एटमॉस्फेयर है वो पढ़ाई का है तो आप एक स्टूडेंट के रूप में बन जाते हैं। घर पे आप एक फैमिली में हैं तो आप भाई के लिए भाई के रूप में हो जाते हैं, पेरेंट्स के लिए बच्चों के रूप में बन जाते हैं। और जब दोस्तों के साथ जाते हैं तो खेलने का मन होता है तो आप जो है एक फ्रेंड के रूप में बन जाते हैं, लेकिन आप हैं एक ही। उसी प्रकार से जब carbon अलग-अलग कंडीशंस में जाता है तो वो अलग-अलग रूप उसका बन जाता है, ठीक है। तो ऐसे रूप को एलोट्रॉप्स कहा जाता है। तो allotropes are different forms in which an element can exist, different forms जिसमें एक एलिमेंट रह सकता है, ठीक है। Allotropes arise due to different arrangement of atoms of an element in a molecule, ठीक है। एलोट्रॉप कैसे बनता है? uh, क्योंकि उसका जो अरेंजमेंट ऑफ एटम है वो बदल जाता है अलग-अलग मॉलिक्यूल में, ठीक है। मतलब एक अभी मैं बताऊंगा आपको कि carbon जो diamond है उसमें कैसे रहता है एलिमेंट, अ, मतलब carbon, और graphite में कैसे रहता है carbon, ठीक है, फ्लोरीन में कैसे carbon रहता है वो मैं बताऊंगा। तो यहाँ क्या कहा गया है, एक ही एलिमेंट है लेकिन उसके अलग-अलग अरेंजमेंट की वजह से उसके अलग-अलग फॉर्म्स बन रहे हैं जिसे हम एलोट्रॉप्स कहेंगे। तो carbon के तीन एलोट्रॉप्स होते हैं जो कि है diamond, graphite और फ्लोरीन। ये दो आपको पता होंगे, diamond और graphite, और ये फ्लोरीन नया आ गया है तो उसके बारे में भी हम देखेंगे। देखिए diamond जो है वो एक एलोट्रॉप है carbon का। और diamond में हर एक carbon का एटम जो है वो अलग दूसरे carbon से जॉइंट है, ठीक है, फोर carbon से जॉइंट है। मतलब समझिए ये एक carbon का एटम है तो इस, उसकी जो चारों वैलेंसी है वो carbon से ही सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। तो वो मतलब उसकी जो चारों जो वैलेंसी है वो carbon से सेटिस्फाई हो रही है, मतलब वो चार carbon से बॉन्ड है हर एक carbon, हर एक carbon दूसरे चार कार्बनों से जुड़ा हुआ है और इसकी वजह से वो एक रिजिड थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर बनाता है, ठीक है, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर बनाता है, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर बनाता है, ठीक है। और आपको ये अगर ये बात भी आप याद रख सकते हैं कि जो diamond का carbon है वो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होता है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड होता है। The bonds in the diamond are strong covalent bonds forming tetrahedral structure, ठीक है। जो diamond में बॉन्ड्स होते हैं वो कि वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग और कोवेलेंट होते हैं। कोवेलेंट मतलब इलेक्ट्रॉन शेयर करके बनाए गए हैं, बिकॉज ये carbon carbon में ही बॉन्ड है, इसके लिए दोनों एटम्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है और इसके लिए शेयरिंग से बन रहा है तो कोवेलेंट बॉन्ड है और बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है और एक टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर बना रहे हैं, ठीक है। So diamond is very the hardest substance known, ठीक है। diamond हमें मालूम चीज़ों में से सबसे हार्ड चीज़ है diamond, ओके। और इसके पास कोई फ्री इलेक्ट्रॉन है नहीं, इसके लिए बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी या फिर नॉन कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। आगे देखिए graphite, यह है diamond का स्ट्रक्चर, आप देख सकते हैं ये carbon एटम जो है इससे, इस carbon एटम से जुड़ा है, इससे, इससे और इससे, मतलब चार carbon एटम से एक carbon एटम जुड़ा होता है, इसे हम टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर कहते हैं। graphite में देखिए लेयर स्ट्रक्चर हमको देखने को मिलता है। graphite में carbon atom is bonded to three other carbon atoms in same plane giving hexagonal array structure. मतलब ये carbon एटम है किसका, graphite का, तो ये अपने ही प्लेन में तीन carbon एटम से जुड़ा होगा ऐसे, ठीक है। और इसकी तो वैलेंसी चार है, लेकिन इसने बॉन्ड थ्री बनाया है तो ये एक डबल बॉन्ड बनाता है, किसी एक carbon के साथ ये एक डबल बॉन्ड बनाएगा, ओके। सो, uh, क्या दिया गया, of which one bond is double bond and thus valency of carbon is satisfied. वही मैंने आपको कहा, देखिए ये तीन अलग अलग carbon से बॉन्ड बनाएगा एक carbon graphite का, ठीक है, और हेक्सागोनल एरे लाइक स्ट्रक्चर बनाएगा, एक सेम प्लेन में है, इसके लिए एक, एक ही प्लेन में स्ट्रक्चर बनाएगा। देखिए ये पूरा थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर है यहाँ, लेकिन यहाँ जो है वो एक ही प्लेन में स्ट्रक्चर बन रहा है और डबल बॉन्ड भी है इसमें, ठीक है। Graphite structure is formed by Hexagonal array being placed in layer one above the other, ठीक है। ऐसे ही एक, एक ये लेयर हुआ, ठीक है, उसके ऊपर एक लेयर बनेगा, या फिर कहीं डबल बॉन्ड बन जाएगा, कहीं यहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा, ओके। ऐसे लेयर, लेयर स्ट्रक्चर रहता है graphite का, और इसलिए graphite जो है स्मूथ और स्लिपरी रहता है, बिकॉज इसके लेयर्स अप, एक के ऊपर एक खिसक सकते हैं, जबकि diamond में इसकी गुंजाइश नहीं होती है, लेकिन graphite में इसके लेयर्स जो है खिसक सकते हैं और इसके लिए स्मूथ और स्लिपरी रहता है। और ये बहुत ही अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, जैसे कि आमतौर पर नॉन मेटल्स जो है कंडक्टर नहीं रहते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, लेकिन क्योंकि इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन बच जाते हैं, इसके लिए ये, अ, जो है graphite good conductor of electricity है, ठीक है। अ, ये आप देख सकते हैं graphite का स्ट्रक्चर, यहाँ इसमें भी आपको दिख रहा है कि लेयर्ड स्ट्रक्चर है, और आप देख सकते हैं यहाँ देखिए ये फर्स्ट लेयर है और ये सेकंड लेयर है, ऐसे लेयर के ऊपर लेयर रहता है और इसके लिए स्लिपरी रहता है टेक्सचर में। फिर हम फ्लोरेन की बात करते हैं। ये भी एक carbon का एलोट्रॉप है और जो पहला फ्लोरेन हमें, अ, आइडेंटिफाई किया गया था उसका नाम था सी सिक्सटी, ठीक है। ये फुटबॉल के शेप में रहता है, मतलब सर्कुलर या फिर स्पेरिकल शेप रहता है इसका, और इसमें भी हमें डबल बॉन्ड्स देखने को मिलते हैं। और इसका बकमिनिस्टर फ्लोरेन का क्यों कहा गया इसे, बिकॉज इसका जो स्ट्रक्चर है वो, अ, यूएस आर्किटेक्ट जो थे बकमिनिस्टर फ्लर, इनके एक, अ, जियोडिस्क डोम इन्होंने डिज़ाइन किया था, उसके जैसा है, ठीक है। डोम मतलब, अ, ऐसा जैसे, अ, ऊपर ऐसा वाला स्ट्रक्चर जो रहता है डोम, हम्म, वैसा ही था, अ, इसीलिए इसका नाम रखा गया Buckminster C sixty Buckminster fullerene, ठीक है। तो ये थे carbon के एलोट्रॉप्स, इतना ही आपको याद रखना है, इसी में से क्वेश्चन आएगा, ठीक है, इससे बाहर नहीं जाने वाला क्वेश्चन। अब हम देखेंगे वर्सेटाइल नेचर ऑफ carbon. हमने देखा कि carbon, अ, carbon जो है वो बॉन्ड बनाता है, कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, और बिकॉज कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है और इसके बॉन्ड्स जो हैं स्टेबल हैं, इसी कारण से ये अलग-अलग एलिमेंट्स के साथ बॉन्ड बना लेता है और अलग-अलग जगह पाया जाता है। फिर हमने देखा कि इसके बॉन्डिंग की वजह से इसके खुद के अलग-अलग फॉर्म्स हैं, इसके एलोट्रॉप्स को हमने देखा। अब हम देखेंगे versatile nature of carbon, carbon के नेचर के बारे में। देखिए पहला जो पॉइंट है इसमें वो है कैटेनेशन। तो कैटेनेशन क्या है? carbon की एबिलिटी एक चेन में या फिर एक रिंग में, अ, फॉर्म कर लेने की, ठीक है।
carbon के जो एटम्स है वो बॉन्ड्स बना बना के बना बना के लार्ज मॉलिक्यूल बन जाते हैं। वही आपको इस स्लाइड में लिखा गया, आप पहले स्लाइड को पढ़िए, फिर मैं जो कह रहा हूँ वो सुनिए, ठीक है। इसी प्रॉपर्टी को कैटेनेशन कहा जाता है। तो इसी कारण carbon जो है ब्रांच्ड कंपाउंड्स बनाता है, लॉन्ग चेन कंपाउंड्स बनाता है, रिंग कंपाउंड बनाता है, एरोमेटिक कंपाउंड बनाता है। ओके, तो carbon की जो एबिलिटी है लार्ज मॉलिक्यूल में बन जाने की, ठीक है, एटम्स को जोड़ जोड़ के, इसे ही कैटेनेशन कहते हैं। और बहुत कम ऐसे एलिमेंट्स है जो दिखाते हैं, ये खाली एक, जो सिलिकॉन है शायद वो दिखाता है अप टू एट एटम्स, ठीक है, लेकिन carbon थर्टी फिफ्टी फोर्टी एटम्स तक दिखा देता है ये कैटेनेशन की जो प्रॉपर्टी है, क्योंकि इसके जो ये लार्ज कंपाउंड्स बनते हैं उनमें जो बॉन्ड होते हैं वो स्ट्रांग होते हैं और इसकी वजह से वो कंपाउंड स्टेबल होता है। लेकिन सिलिकॉन का एट एटम का कंपाउंड भी जो है अनस्टेबल हो जाता है, और इसी कारण हमें carbon अलग-अलग चीज़ों में देखने को मिलता है, बिकॉज ये कैटेनेशन करता है, ठीक है। तो ये इसके जो कंपाउंड्स है वो दो प्रकार के होते हैं, एक सैचुरेटेड और एक अनसैचुरेटेड। आगे डिटेल में है लेकिन अभी हम यहाँ देख लेते हैं। देखिए सैचुरेटेड में डबल बॉन्ड्स नहीं होते, डबल या ट्रिपल बॉन्ड्स नहीं होते हैं, ठीक है, सारे सिंगल बॉन्ड्स होते हैं। अनसैचुरेटेड में आ, खाली डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड भी हमें देखने को मिल सकता है, खाली सिंगल बॉन्ड नहीं होता। वहाँ हमें डबल या ट्रिपल बॉन्ड भी देखने को मिल सकता है उस कंपाउंड्स में, इसीलिए उसे अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स कहा जाता है, ठीक है। वही आपको यहाँ लिखा गया है, सिलिकॉन का जो कंपाउंड होता है वो अनस्टेबल होता है और carbon के जो कैटेनेशन वाले कंपाउंड्स होते हैं वो स्टेबल होते हैं। फिर टेट्रावेलेंट नेचर, इसके जो लास्ट शेल में carbon के हैं वो चार इलेक्ट्रॉन्स हैं और इसीलिए ये मोनोवैलेंट एटम्स हैं, उनसे च-, उन, ऐसे चार मोनोवैलेंट एटम से बॉन्ड बना सकता है। मतलब मोनोवैलेंट एटम मतलब ऐसे एटम जिनके लास्ट इलेक्ट्रॉन, लास्ट शेल में खाली एक ही इलेक्ट्रॉन हो, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन मतलब एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो, ऐसे एटम से वो चार ऐसे एटम से बॉन्ड बना सकता है, ठीक है। अपना एक इलेक्ट्रॉन एक एटम को देगा, एक इलेक्ट्रॉन दूसरे एटम को, एक दूसरे एटम को, दूसरे एटम को, और ऐसे ही कंपाउंड्स को हम हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं, ठीक है, बिकॉज हाइड्रोजन एक मोनोवैलेंट एटम है, एक ही इलेक्ट्रॉन है उसके लास्ट शेल में, तो वो क्या करता है, carbon से बॉन्ड बनाता है और अपना भी ऑक्टेट पूरा कर लेता है, मतलब उसके के शेल में दो इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं तो के शेल पूरा भर गया, और carbon को भी एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर देता है। ऐसे चार हाइड्रोजन जब बॉन्ड हो जाते हैं तो मीथेन बन जाता है, ठीक है। फिर दो carbon अपने आप अपने खुद को बॉन्ड बनाते हैं, carbon carbon बॉन्ड, और वो दो carbon फिर छः हाइड्रोजन से बॉन्ड बना लेते हैं, इथेन बन जाता है, प्रोपेन बन जाता है। ऐसे ऐसे आगे देखेंगे, प्रोपेन मतलब तीन carbon, ब्यूटेन मतलब चार carbon, ठीक है, ये हाइड्रोकार्बन्स हैं।
और इसी कारण से जो है carbon, बिकॉज वो टेट्रावेलेंट है तो वो खाली carbon से ही बॉन्ड नहीं बनाता, वो अलग अलग atoms, oxygen, hydrogen, nitrogen, sulphur, chlorine, ऐसे अलग अलग एलिमेंट्स के आइटम से बॉन्ड बनाता है और अलग अलग वैरायटी के कंपाउंड देता है, ठीक है। और क्योंकि क्या ऐसा दूसरे आइटम्स नहीं करते हैं, करते हैं, लेकिन carbon का जो साइज़ है वो छोटा है, ऊपर से इसके पास चार इलेक्ट्रॉन है लास्ट शेल में, इसी कारण से जो है छोटे साइज़ के होने के कारण इसका जो न्यूक्लियर पुल है वो स्ट्रांग है, ठीक है। इसका मतलब लास्ट शेल जो है, लास्ट शेल, ठीक है, इसके जो चार इलेक्ट्रॉन्स है लास्ट शेल में, हम्म, और इसका जो न्यूक्लियस है वहाँ जो प्रोटॉन है वो अच्छी तरह से इसको अपने आप अपने पास खींच लेते हैं इलेक्ट्रॉन्स को, और जो दूसरे इलेक्ट्रॉन जो आते हैं इसके पास उनको भी अच्छे से खींच के मतलब टाइटली बॉन्ड बना के रखते हैं, और इसकी वजह से इसका जो बॉन्ड होता है बहुत ही स्ट्रांग होता है और कंपाउंड जो फॉर्म होता है बहुत ही स्टेबल फॉर्म होता है, ठीक है, स्टेबल कंपाउंड्स फॉर्म करता है ये। तो टेट्रावेलेंट नेचर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है carbon को इतने कम, carbon के इतने कंपाउंड्स बनाने में, और इसीलिए carbon इतने कंपाउंड्स बना पाता है अलग अलग एलिमेंट्स के साथ जुड़ के। देखिए ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, उन्हीं कंपाउंड में से कुछ कंपाउंड्स को ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कहा जाता है। ऐसे कंपाउंड्स जिनमें carbon और हाइड्रोजन होते हैं, ठीक है, carbon और हाइड्रोजन का बॉन्ड्स होता है, और ये carbon की कैटेनेशन की ताकत की वजह से ऐसे कंपाउंड्स बनते हैं, और ऐसे मिलियंस ऑफ कंपाउंड्स हैं, ठीक है, जिन्हें हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में स्टडी करते हैं। याद रखिएगा हाइड्रोकार्बन्स मतलब खाली हाइड्रोजन और carbon के कंपाउंड्स, उनमें और कोई भी एलिमेंट नहीं रहेगा, खाली हाइड्रोजन और, और carbon. लेकिन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में दूसरे कंपाउंड्स ऑक्सीजन, दूसरे elements oxygen, fluorine, chlorine, sulphur वगैरह हो सकते हैं, लेकिन उनमें हाइड्रोजन और carbon का बॉन्ड भी होता है, ठीक है। तो क्योंकि ऐसा माना जाता था पहले ज़माने में कि ये जो कंपाउंड्स है वो नेचर में ऑब्टेंड होते हैं और इन्हें हम इंसान बना नहीं सकते हैं, ठीक है, वाइटल फोर्स की वजह से ऐसे कंपाउंड बन रहे हैं और इसी वजह से इनको ऑर्गेनिक कंपाउंड कहा गया, बिकॉज ये ऑर्गेनिकली हमको मिल सकते हैं, हम इनसे लेबोरेटरी में नहीं बना सकते हैं। लेकिन आगे पता चला कि हम इन्हें बना सकते हैं, तो फिर अभी भी इनका नाम वही पड़ा हुआ है, इन्हें अभी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड ही कहते हैं। तो ऐसे कंपाउंड जिनमें हाइड्रोजन और carbon का बॉन्ड हो और दूसरे आइटम्स भी हो सकते हैं, लेकिन hydrocarbon में खाली हाइड्रोजन और carbon होंगे, ठीक है। देखिए आगे क्या लिखा है, ये आपका ncert का पॉइंट है। Carbon compounds except carbides, oxides of carbon, carbonate and hydrogen carbonate salts continue to be studied under organic chemistry, ठीक है। carbon के कंपाउंड्स को अभी भी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में स्टडी किया जाता है, सिवाय किनके, कार्बाइड्स के, ऑक्साइड्स के, कार्बोनेट और हाइड्रोजन कार्बोनेट सॉल्ट्स के। इन इन ये जो carbon के कंपाउंड है इनको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में नहीं स्टडी किया जाता है, बाकी सभी कंपाउंड्स को ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में स्टडी किया जाता है। ओके, हाइड्रोकार्बन्स का मैंने बता दिया, ऐसे कंपाउंड जिनमें खाली हाइड्रोजन और carbon हो। सैचुरेटेड का मैंने आपको बता दिया है, सैचुरेटेड कंपाउंड्स में सिंगल बॉन्ड होता है, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड नहीं होता है, और अनसैचुरेटेड में डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड्स हमें देखने को मिल सकते हैं। देखिए अब एलिफेटिक कंपाउंड्स का carbon जो है अलग अलग प्रकार के कंपाउंड्स बनाता है, ठीक है, जिनमें से एक क्लास है उस कंपाउंड का hydrocarbon, मतलब ऐसे कंपाउंड्स जिनमें खाली हाइड्रोजन और carbon हो। ऐसे कंपाउंड्स जो कि हाइड्रोजन हाइड्रोकार्बन्स हैं और ओपन चेन है, मतलब ऐसे स्ट्रेट चेन का कंपाउंड्स बनाते हैं, ठीक है, या ब्रांच भी हो सकता है, लेकिन इनमें जो है हमें रिंग फॉर्म होता हुआ नहीं देख सकते हैं, ठीक है। रिंग फॉर्म क्या बताऊंगा आपको, रिंग फॉर्म कैसे होता है, साइक्लिक, उन्हें साइक्लिक hydrocarbon कहा जाता है। तो आप याद रखिए जो ओपन चेन compounds हैं, ठीक है, ओपन चेन compounds हैं उन्हें एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन्स कहा जाता है, ओके, ओपन चेन compounds को। इनमें से पहला है मीथेन। मीथेन का स्ट्रक्चर मैंने आपको बता दिया था, देखिए, ओके वेट अ बिट, ये रहा सी, ये रहा एच, ये रहा एच, ये रहा एच, ये रहा एच, ठीक है, यहाँ यहाँ यहाँ, ये रहा मीथेन का स्ट्रक्चर। अब देखिए इथेन है तो हम ड्रॉ करने के लिए क्या करेंगे, पहले carbon carbon का बॉन्ड करवाएंगे, ठीक है। तो इस carbon की एक वैलेंसी पूरी हो गई, इस carbon की एक वैलेंसी सेटिस्फाइड सेटिस्फाइड हो गई। अब इन इसके पास बचे तीन इलेक्ट्रॉन, तो तीन हम लाइन बनाएंगे, इसके पास भी तीन इलेक्ट्रॉन बचे, तीन लाइन बनाएंगे हम, फिर वहाँ हाइड्रोजन से भर देंगे उन तीन लाइन को और हमारा hydrocarbon बन गया, जिसका नाम है इथेन, जिसका नाम है इथेन, ठीक है। ऐसे ही आप प्रोपेन के लिए भी बना सकते हैं। देखिए मैं यहाँ आपको बना के दिखाता हूँ, वहाँ बहुत कम जगह है इसके लिए। यहाँ हम एक carbon लेंगे, दूसरा carbon लेंगे, तीसरा carbon लेंगे और फिर इनको बॉन्ड बनाएंगे इनके साथ, ठीक है। तो ये जो carbon है हमारा, ये वाला, ये वाला carbon, इसकी एक वैलेंसी पूरी हो गई, तो एक वैलेंसी, दूसरी वैलेंसी, तीसरी वैलेंसी, चौथी वैलेंसी, ठीक है। इस carbon की, बीच वाले carbon की जो है दो वैलेंसीज पूरी हो गई, एक यहाँ से एक यहाँ से, तो अब इसके पास खाली दो ही इलेक्ट्रॉन बचे, तो एक दो लाइन। इसकी ये लास्ट वाले जो carbon है इसकी एक वैलेंसी पूरी हुई है, तो ये second valency, third valency, fourth valency, तो कितने हाइड्रोजन आएंगे, one two three four five six seven eight. देखिए एट दिया ना यहाँ, ठीक है। तो ऐसे स्ट्रक्चर बना के आप फाइंड कर सकते हैं हाइड्रोजन भी, ठीक है। और ऐसे आप फॉर्मूले से आप स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं, ओके। तो ये थे unsaturated open chain compounds, aliphatic compounds, ठीक है। ये इनमें डबल बॉन्ड्स नहीं है। अगर डबल बॉन्ड्स आ जाए, मतलब carbon carbon में डबल बॉन्ड आ जाए, ठीक है, तो हम इसे इथीन कहेंगे, ठीक है, इथीन। तो इसमें आप खाली दो ही हाइड्रोजन होगा, ठीक है, एक carbon पे दो हाइड्रोजन होगा बिकॉज इन्होंने डबल बॉन्ड बना लिया, उनके दो जो वैलेंसीज है वो सेटिस्फाइड हो गई। अगर ट्रिपल बॉन्ड आ जाए तो हम इसे क्या कहेंगे, इथाइन। तो जो ऐसे hydrocarbon है जिनमें खाली सिंगल बॉन्ड है तो उसे हम अल्केन कहते हैं, ठीक है। अल्केन्स में क्या आते हैं, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane और डेकेन। ऐसे hydrocarbon जिनमें डबल बॉन्ड है उसे हम अल्कीन्स कहते हैं, ठीक है। मिथ, मिथीन तो नहीं होता है, मिथेन एग्जिस्ट ही नहीं करता है बिकॉज उसमें एक ही carbon है, तो एक carbon किसके साथ डबल बॉन्ड बनाएगा, तो होगा इथीन, प्रोपीन, ब्यूटीन, पेंटीन। ऐसे hydrocarbon जिनमें ट्रिपल बॉन्ड है उन्हें हम इथा, अल्काइंस कहते हैं, अल्काइंस, ठीक है। तो उनमें आएगा इथाइन, प्रोपाइन, ब्यूटाइन और पेंटाइन, ठीक है। देखिए आप स्ट्रक्चर भी है, मैंने आपको पिछले स्लाइड में बता दिया, आप एक बार और बताता हूँ। देखिए अगर हम अगर हम बात करें चलिए पेंटेन की बात करते हैं। देखिए इसमें थ्री आएगा और एच ट्वेल्व, तो हम पहले तीन carbon बनाएंगे, वन टू थ्री, यहाँ एक बॉन्ड, यहाँ एक बॉन्ड, यहाँ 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 यहाँ। काउंट कीजिए हाइड्रोजन्स को, मैं बना रहा हूँ, आप काउंट करते जाइए हाइड्रोजन्स को। ओके, कितने हाइड्रोजन आ गए, तीन उस carbon पे, तीन उस carbon पे, छः, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, थ्री थ्री टू ज़ा सिक्स सेवन एट, ओके एट ही आना चाहिए, इधर मैंने गलती से ट्वेल्व लिख दिया, ओके एट ही आएगा। आपको मैं एक फार्मूला बता देता हूँ, मैंने उसी फार्मूला से किया था पर गलती कर दी थोड़ी सी। देखिए सी एन आगे लिखा भी हुआ ही है, पर ये मैं आपको यहीं बता दे रहा हूँ, H two N plus two, यह है अल्काइंस का फॉर्मूला, ठीक है, अल्केन्स का फॉर्मूला। अगर आपको अल्केन फाइंड करना है तो आप इसी फार्मूला से फाइंड कर सकते हैं, C N H two N plus two. C N, N क्या है, नंबर ऑफ carbon, ठीक है, N is number of carbon. समझिए carbon का नंबर है टू, तो C two plus H into two into two four, four plus two eight, four plus two six, ठीक है। तो ऐसे आप फाइंड कर सकते हैं आ, किसी भी आ, जो है अल्केन का नंबर ऑफ carbon और नंबर ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। अगर आपको किसी भी का, इसका अल्केन का carbon का नंबर पता है तो आप उसमें हाइड्रोजन का नंबर भी पता कर सकते हैं और आप स्ट्रक्चर बना के भी पता कर सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं आइसोमेरिज्म के बारे में। देखिए आइसोमेर, आइसोमर्स उन्हें कहते हैं जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है बट स्ट्रक्चर डिफरेंट है। ओके, मॉलिक्यूलर फार्मूला जिनका सेम है लेकिन स्ट्रक्चर्स डिफरेंट है, ऐसे कंपाउंड्स को हम क्या कह, क्या कहते हैं, आइसोमर्स। ठीक है, इनके केमिकल प्रॉपर्टीज सेम रहेंगे लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट रहेंगे because of structure, difference in structure. तो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म क्या है? ऐसे कंपाउंड्स जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है लेकिन स्ट्रक्चर डिफरेंट है। ठीक है, जैसे कि अभी ब्यूटेन की बात हम कर रहे हैं तो ब्यूटेन में चार carbon है, वन टू थ्री फोर, ये रहा फोर। ओके, तो ये चारों जो है बॉन्ड बनाएंगे एक दूसरे से। हाइड्रोजन कितने, दस, one two three four five six seven eight nine ten, ten hydrogen है। ठीक है, ये एक स्ट्रक्चर हो गया इसका। हम इसे ऐसे भी बना सकते हैं, one two three and four. ठीक है, तो इसमें भी देखिए hydrogen one two three four five six seven eight nine ten, यहाँ भी हाइड्रोजन का नंबर टेन है, यहाँ भी हाइड्रोजन का नंबर टेन है, यहाँ भी मतलब दोनों का, दोनों में जो दोनों का मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो सेम है लेकिन दोनों का स्ट्रक्चर जो है अलग-अलग है, और इसके लिए इन्हें स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म्स कहते हैं, स्ट्रक्चरल आइसोमर्स कहते हैं। ओके, ब्रांच्ड compounds कैसे हैं? ब्रांच्ड compounds जो है, जैसे मैंने आपको यहाँ ब्यूटेन का दिखाया, ये एक ब्रांच्ड कंपाउंड है। ठीक है, आप समझ लीजिए पेंटेन सी फाइव एच ट्वेल्व। ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच। अब ये क्या हो गया, ये स्ट्रेट चेन हो गया। ठीक है, इसमें आप हाइड्रोजन खुद से ऐड कर सकते हैं, मैं आपको खाली carbon बना के सिखा रहा हूँ। इसका एक फार्मूला हो सकता है एक दो तीन चार और ये पाँच। ठीक है, इसका दूसरा भी फार्मूला हो सकता है एक दो तीन चार पाँच, मतलब ऐसा देखिए, ऐसे आप ये फॉर्मूला बना सकते हैं। कितने इसके स्ट्रक्चरल आइसोमर्स हो गए, एक दो तीन। ठीक है, तीन प्रकार से हम एक ही चीज़ को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और ऐसे ही जो जिनमें ब्रांच हो, ठीक है, ये स्ट्रेट चेन है, इसमें कोई ब्रांच नहीं है, लेकिन इसमें ब्रांच है और इसमें ब्रांच है, तो ऐसे compounds को ब्रांच्ड अल्केन्स कहा जाता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं साइक्लिक compounds के बारे में। देखिए, साइक्लिक compounds ऐसे कंपाउंड होते हैं जिनमें हमें रिंग फॉर्म होने होते हुए दिखता है। जैसे कि ये प्रोपेन है तो साइक्लोप्रोपेन में भी हमें रिंग फॉर्म होते हुए देखने को मिलता है। ठीक है, ऐसे compounds का फॉर्मूला जो है वो अल्कीन से मैच होता है, ठीक है। अल्कीन का जो फॉर्मूला रहेगा, जितने हाइड्रोजन अल्कीन में रहेंगे उतने हाइड्रोजन जो है साइक्लिक कंपाउंड्स में भी रहेंगे। ओके, अगर वो साइक्लिक कंपाउंड्स में अगर डबल बॉन्ड ना हो तो। फिर आपके ncert में एक हेक्सेन का भी दिया है, तो हेक्सेन को भी आप बना सकते हैं ऐसे ही, ठीक है। यहाँ एक बॉन्ड, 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 ठीक है। तो ऐसे छः कार्बन्स हैं और हर एक के ऊपर दो दो हाइड्रोजन है। तो मैं ये जो वी बना रहा हूँ या फिर दो लाइंस बना रहा हूँ, ये हाइड्रोजन को रिप्रेजेंट करिए, आप हाइड्रोजन लिख सकते हैं वहाँ एच एच एच। यहाँ भी हर जगह दो दो हाइड्रोजन आएगा, बिकॉज carbon के दो वैलेंसी सेटिस्फाइड है और दो वैलेंसी बाकी है, तो उसमें दो में हाइड्रोजन आ जाएगा। तो इन्हें साइक्लिक कंपाउंड्स कहा जाता है। साइक्लिक कंपाउंड्स में ये कंपाउंड होते हैं जिन्हें कहा जाता है aromatic compounds, aromatic, aromatic compounds. Aromatic compounds में आपको एक ही कंपाउंड याद रखना है, सी सिक्स एच सिक्स जो है हमारा बेंजीन। तो आप इसे ऐसे बना सकते हैं, अल्टरनेट डबल बॉन्ड होते हैं इसमें, अल्टरनेट डबल बॉन्ड। यहाँ हर जगह एक carbon है, ठीक है, यहाँ हर जगह एक carbon है, हर कॉर्नर पे एक carbon है, और वो carbon जो है एक ही हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है। यह है इसका स्ट्रक्चर, ठीक है। और यहाँ अल्टरनेट डबल बॉन्ड है, तो आपको इतना याद रखना है कि एरोमेटिक कंपाउंड में बेंजीन आता है। ओके, यही आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं फंक्शनल ग्रुप्स के बारे में। Okay, functional group, functional group जो है ये कोई भी एक एटम हो सकता है या ग्रुप ऑफ एटम हो सकता है जो कि एक कंपाउंड की केमिकल प्रॉपर्टी को डिसाइड करे, ठीक है। A group of atom in a molecule with distinct chemical property, मतलब एक hydrocarbon चेन है और उस चेन में कोई एक ऐसा एटम्स का ग्रुप है जो उस hydrocarbon के चेन के प्रॉपर्टी को डिसाइड कर रहा है, तो उसे हम फंक्शनल ग्रुप कहेंगे। ओके, जैसे कि हमारे पास hydrocarbon हमें पता है, मीथेन हो गया, मीथेन के साथ हमने जोड़ दिया अल्कोहल ग्रुप। अल्कोहल ग्रुप कैसे लिखते हैं उसे, O H, O H group जोड़ दिया हमने, तो ये OH ग्रुप ही डिसाइड करेगा कि मीथेन की प्रॉपर्टी कैसे होगी, और फिर उस कंपाउंड का नाम हो जाएगा मिथेनॉल या फिर मिथिल अल्कोहल, मिथेनॉल या फिर मिथिल अल्कोहल। जैसे कि मीथेन को हम ऐसे लिखते हैं सी एच फोर, ओके, तो ये सी एच एच एच, यहाँ पे एच होगा, यहाँ पे एच होगा, यहाँ पे भी एच होगा, यहाँ पे भी एच होना चाहिए, लेकिन हम एच हटा के यहाँ ओ एच लिख देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, मिथेनॉल या फिर मिथिल अल्कोहल, ठीक है। तो अब ये जो ओ एच ग्रुप है यही डिसाइड करेगा अल्कोहल की प्रॉपर्टी को। फिर अल्डिहाइड ग्रुप भी हो सकता है, सी एच ओ ग्रुप, ठीक है। हेलो अल्केन्स भी हो सकते हैं जिसमें हेलोजन्स, हाइड्रोजन को, जो हाइड्रोजन है अल्केन का, उसको एक हाइड्रोजन को सब्सटीट्यूट करके दूसरा ग्रुप आ जाता है, ठीक है। और उस ग्रुप को हम फंक्शनल ग्रुप कहते हैं, क्योंकि वो ग्रुप जो है वो ऐसे आया है तो कुछ कर रहा है ना, वो क्या कर रहा है, वो वो उस hydrocarbon की प्रॉपर्टी को डिसाइड कर रहा है, इसलिए हम उसे फंक्शनल ग्रुप कहते हैं। वो कीटोन का कीटोन को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, देखिए फंक्शनल फार्मूला क्या है कीटोन का, सी ओ, ठीक है, इसे ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, सी ओ आर आर, ठीक से लिख देता हूँ मैं यहाँ, यहाँ देखिए यहाँ स्पेस है, सी ओ, सी को डबल बॉन्ड होता है, फिर आर आर, आर का मतलब है hydrocarbon, ठीक है। तो यहाँ अल्केन ग्रुप जुड़ा हुआ है, यहाँ अल्केन ग्रुप जुड़ा हुआ है, बीच में है सी ओ, ठीक है। और ये जो है आपको मैं इनका नेमिंग भी बता देता हूँ, ये लास्ट एक बार पढ़ लेते हैं हम। देखिए का, कार्बोक्सिलिक एसिड, इसका फंक्शनल फॉर्मूला है सी ओ ओ एच, ठीक है, सी ओ ओ एच ऐसे लिखा जाता है इन्हें, यह है इसका फंक्शनल फार्मूला। अल्डिहाइड का C H O, okay, C H O, alcohol का ओ एच, ओके। तो ऐसे हम इन्हें लिखते हैं, इनका फॉर्मूला ऐसे लिखते हैं हम। फिर अब मैं आपको बता देता हूँ, अगर हेलोजन लगेगा किसी hydrocarbon में तो उसका नाम हो जाएगा, ये आपके पोर्शन में नहीं है फिर मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए उसका नाम हो जाएगा हेलो अल्केन, हेलो अल्केन। अगर अल्कोहल लगेगा तो उसका नाम हो जाएगा ओल, लास्ट में क्या लग जाएगा, ओल, ओ एल, ठीक है, ओल। जैसे कि इथेन है, हमारा एक प्यारा सा hydrocarbon इथेन है, ओके गुड। तो इथेन को जब ओ एच ग्रुप लगेगा लास्ट में तो बन जाएगा इथेनॉल, क्या हो जाएगा, इथेनॉल, ये ई हट जाएगा और ओ एल लग जाएगा, ठीक है, इथेनॉल, ब्यूटेनॉल, प्रोपेनॉल, ओके, या फिर कॉमन इसे कह सकते हैं इथे, इथिल अल्कोहल, इथिल अल्कोहल भी कह सकते हैं, इथेनॉल भी कह सकते हैं, प्रोपिल अल्कोहल, प्रो, प्रोपेनॉल भी कह सकते हैं। जब अल्डिहाइड लगेगा तो क्या ए एल लग जाएगा लास्ट में, क्या लग जाएगा, ए एल, ई को हट के एल, तो ethanal, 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 propanal, propane का प्रोपेनल, या फिर प्रोपेनाल्डिहाइड, इथेनाल्डिहाइड, ऐसे। कीटोन, कीटोन का लास्ट में क्या लग जाएगा, ओ एन ई, इसे वन नहीं कहेंगे हम, इसे ओन कहेंगे, ठीक है।
तो जब ये लग जाएगा तो क्या हो जाएगा इसका, ये तो सही रहे, यही रहेगा, इथेनोन, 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 ठीक है। इथेनोन होता नहीं है बिकॉज इसमें हमें मिनिमम तीन carbon चाहिए, तो प्रोपेनॉन से शुरू होता है कीटोन, ठीक है, प्रोपेनॉन से शुरू हुआ कीटोन, बिकॉज एक carbon तो इसी का आ जाएगा, तो एक carbon यहाँ, तो इथेनॉल तो होगा नहीं, यहाँ कुछ और होना ही चाहिए, तो प्रोपेनोन, हम्म, या फिर ब्यूटेनॉन। आगे देखते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड का लास्ट लेटर है ओइक, ओइक, ठीक है, ओइक एसिड। इथे, इथेन का हो जाएगा इथेनोइक एसिड, प्रोपेन का हो जाएगा प्रोपेनोइक एसिड, ब्यूटेन का हो जाएगा ब्यूटेनोइक एसिड, ठीक है। ये था फंक्शनल ग्रुप। अब हम बात करते हैं होमोलोगस सीरीज के बारे में। अ, ऐसी सीरीज जिनकी केमिकल प्रॉपर्टी सेम हो, या फिर ऐसे कंपाउंड की सीरीज जिनकी केमिकल प्रॉपर्टी सेम हो और जो खाली एक सी एच टू ग्रुप से डिफर होते हो। क्या मतलब इसका, देखिए अब अगर मैं एक, अ, अल्केन्स में हर एक मेंबर को, हर एक मेंबर में अल्कोहल डालते जाऊँ, जैसे कि मीथेन को मैं मिथेनॉल में परिवर्तित कर दूँ, इथेन को मैं इथेनॉल में परिवर्तित कर दूँ, प्रोपेन को प्रोपेनॉल में परिवर्तित कर दूँ, मतलब अल्कोहल डालते जा रहा हूँ सब में। इथे, इथेन, अ, मीथेन का क्या हो गया, मिथिल अल्कोहल, इथेन का क्या हो गया, इथिल अल्कोहल, प्रोपेन का क्या हो गया, प्रोपिल अल्कोहल, ठीक है। तो ये जो अब सीरीज, नई सीरीज बनेगी, इनमें ये कौन डिसाइड करेगा इनका प्रॉपर्टी? मैंने आपको बताया था फंक्शनल ग्रुप प्रॉपर्टी डिसाइड करेगा। तो ये फंक्शनल ग्रुप सब में सेम है, तो इनके सबकी जो प्रॉपर्टी है वो भी रिलेटिवली सेम हो जाएगी, ओके। तो ऐसी सीरीज जिसमें सबका फंक्शनल ग्रुप सेम हो, ठीक है, और जिनमें डिफरेंस क्या हो, खाली, अ, hydrocarbon चेन में डिफरेंस हो सी एच टू ग्रुप का, मतलब किसी में सी एच टू, अ, एक सी एच टू ग्रुप ज़्यादा हो, एक सी एच टू ग्रुप कम हो, ऐसे सीरीज़ को हम होमोलोगस सीरीज़ कहते हैं। और इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज सिमिलर होती हैं बिकॉज इनमें फंक्शनल ग्रुप सेम है। और मैंने बताया था आपको फंक्शनल ग्रुप ही डिसाइड करता है, अ, एक hydrocarbon की प्रॉपर्टी, अगर फंक्शनल ग्रुप लगा हो तो, ठीक है। अब ये आपको याद कर लेना है, आपको एग्जाम में इजी होगी। किसी भी अल्केन का आप डिराइव कर सकते हैं फॉर्मूला, इससे अल्केन का डिराइव कर सकते हैं, अल्काइन का डिराइव कर सकते हैं, ओके। फिर as the, uh, mass increases in homologous series a, uh, gradation in physical properties seen, ठीक है। जैसे जैसे मास इंक्रीज होगा वैसे वैसे, uh, हमको जो इंक्रीज देखने को मिलेगा फिजिकल प्रॉपर्टीज में। होमोलोगस सीरीज में भी फिजिकल प्रॉपर्टीज में कुछ इंक्रीज होगा, जैसे कि मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, बिकॉज मॉलिक्यूलर मास के इंक्रीज होते होते साथ मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो जाता है। लेकिन केमिकल प्रॉपर्टीज में हमें कुछ देखने को नहीं मिलता है चेंज, बिकॉज केमिकल प्रॉपर्टीज तो सेम ही होंगी, बिकॉज उनमें जो फंक्शनल ग्रुप है वो भी सेम है, ओके। तो ये है आज का वीडियो। आज हमने आपका जो पूरा चैप्टर है carbon एंड compound, जो सिलेबस है आपका इसमें का term 2 में आने वाला, वो कंप्लीट कर लिया है। आपको समझ में आएगा वीडियो, मैंने बहुत सिंपल भाषा में समझाया है, ठीक है। तो आप, आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए पिछले साल के। हम्म? एक बार I U P S C naming पढ़ लेंगे तो अच्छा होगा, उसका वीडियो भी मैं डालने वाला हूँ। हम्म? एक बार वो देख लेंगे तो अच्छा होगा, लेकिन वो वीडियो कब आप देखेंगे, जब आपका पूरा पोर्शन कंप्लीट हो जाए सब चैप्टर्स का, उसके बाद आप एक्स्ट्रा करिए, पहले जो है वो तो करिए, ठीक है। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे और पढ़ते रहिए। अब चलिए ठीक है, बाय बाय।